इस वीडियो में हम बात करेंगे Anatoly karpov की एक गेम के बारे में। यहाँ पर Anatoly karpov के ओपोनेंट ने तेरहवें मूव पर ही रिजाइन कर दिया। रिजाइन की वजह ये थी कि Anatoly karpov ने ओपोनेंट की क्वीन को ट्रैप कर दिया। तो आइए देखते हैं गेम। तो Anatoly karpov ने शुरुआत की सी फोर से, इंग्लिश ओपनिंग, और ब्लैक ने रिप्लाई दिया C six, D four, D five, Slav defence, knight F three, knight F six, knight C three, D capture C four, A four, bishop F five, knight E five. तो अभी नेक्स्ट मूव में नाइट कैप्चर्स सी फोर आ सकता है। Knight D seven, knight captures C four, queen C seven, F three, E five, E four, और अभी बिशॉप पर प्रेशर है तो बिशॉप ई सिक्स। तो यहाँ ब्लैक ने गलती कर दी है क्योंकि नेक्स्ट मूव में डी फाइव मूव आ जाएगा और फिर बिशॉप के लिए कोई भी स्क्वायर यहाँ पर खाली नहीं रहेगा, तो सी कैप्चर्स डी फाइव करना ही पड़ेगा। तो karpov ने यहाँ पर डी फाइव मूव किया और अभी forcefully C captures D five move करना ही पड़ेगा। C captures D five, E captures D five, bishop F five. और अभी वीडियो पॉज करके सोचिए कि karpov ने क्या मूव किया होगा। तो यहाँ से karpov ने नाइट बी फाइव मूव किया और ब्लैक की क्वीन पर प्रेशर बनाया। तो ब्लैक ने यहाँ अपनी क्वीन को सी फाइव पर मूव किया। अगर ब्लैक अपनी क्वीन को डी एट पर मूव करता है तो नेक्स्ट मूव में नाइट डी सिक्स चेक होगा, bishop captures knight, knight captures bishop check, king F eight, knight captures bishop. तो यहाँ से ब्लैक एक पीस डाउन हो जाएगा, तो आगे जाके एंड गेम में ब्लैक को रिजाइन करना ही पड़ता। लेकिन ब्लैक ने पहले अपनी क्वीन को सी फाइव पर मूव किया। तो अभी वीडियो पॉज करके फिर से सोचिए कि karpov ने क्या मूव किया होगा जिसके बाद ब्लैक ने रिजाइन कर दिया। तो karpov ने बिशॉप ई थ्री मूव किया और इस मूव के बाद ब्लैक ने रिजाइन कर दिया। रिजाइन की वजह यह है कि ब्लैक की क्वीन के जाने के लिए अभी कोई स्क्वायर ही नहीं बचता है। अभी बी सिक्स स्क्वायर और डी सिक्स स्क्वायर इस नाइट ने कवर कर रखे हैं और सी सिक्स स्क्वायर इस पॉन ने कवर कर रखा है और सी सेवन स्क्वायर इस नाइट ने कवर कर रखा है। अगर ब्लैक अपनी क्वीन को सी एट पर मूव करता है तो नेक्स्ट मूव में नाइट डी सिक्स चेक होगा और बिशॉप कैप्चर्स नाइट के बाद नाइट कैप्चर्स बिशॉप चेक होगा और फोर्क के साथ ब्लैक की क्वीन चली जाएगी और ब्लैक की क्वीन जाने के बाद ब्लैक को यहाँ से रिजाइन करना ही पड़ता। और ब्लैक अपनी क्वीन को ई सेवन पर मूव करता है तो नेक्स्ट मूव में नाइट सी सेवन चेक होगा और ब्लैक के किंग के पास सिर्फ एक ही मूव है, किंग डी एट, और नेक्स्ट मूव में डी सिक्स मूव आ जाएगा। तो फोर्सफुली ब्लैक की क्वीन यहाँ पर ट्रैप ही हो जाएगी।
ब्लैक अपनी क्वीन को कहीं पर भी मूव ही नहीं कर सकता, क्योंकि आगे जाके नाइट कैप्चर्स क्वीन ही आ जाएगा। तो ब्लैक अपनी क्वीन को कहीं पर भी मूव ही नहीं कर सकता, क्योंकि ब्लैक की क्वीन ट्रैप हो चुकी है। और यहाँ से आप लोगों को लग रहा होगा कि एक चांस है बी फोर चेक दे सकते हैं, लेकिन नेक्स्ट मूव में बिशप डी टू आ जाएगा और फिर ब्लैक की क्वीन के पास फिर कोई मूव ही नहीं रहेगा। ब्लैक की क्वीन कहीं पर भी जा ही नहीं सकती है। और ब्लैक अगर अपनी क्वीन को वापस से सी फाइव पर मूव कर लेता है तो नेक्स्ट मूव में बी फोर आ जाएगा और ब्लैक की क्वीन ट्रैप हो जाएगी। तो बी फोर मूव के बाद black queen captures D five move करता है तो नेक्स्ट मूव में नाइट सी सेवन चेक होगा और फॉर्क के साथ ब्लैक की क्वीन जा ही रही है। ब्लैक अगर ब्लैक अपने किंग को कहीं पर भी मूव करता है तो नेक्स्ट मूव में नाइट कैप्चर्स क्वीन आ जाएगा और ब्लैक को अपनी क्वीन गंवाने के बाद रिजाइन करना ही पड़ता। हमने देखा कि ई सेवन और सी एट स्क्वायर पर भी ब्लैक अपनी क्वीन को नहीं ले जा सकता, क्योंकि आगे जाके ब्लैक को अपनी क्वीन गंवानी ही पड़ेगी। तो इसी सब कैलकुलेशन की वजह से बिशप ई थ्री मूव के बाद ब्लैक ने रिजाइन कर दिया।